नमस्कार friends, welcome to our YouTube channel insights by P K Varshney. आज हम चर्चा करेंगे कि घर पर हम कितना सोना रख सकते हैं और क्या सोना बेचने पर टैक्स देना होगा, इस बारे में नियम क्या कहते हैं। हमारा देश भारत दुनिया में सबसे अधिक सोना खरीदने वाला देश है। भारत में सोने की मांग की सबसे बड़ी वजह Ladies में ज्वेलरी के प्रति आकर्षण है। शादी हो, ब्याह हो, उसमें सोने की जमकर खरीदारी होती है और इसके चलते अधिकांश परिवार में घर में कुछ ना कुछ सोने की ज़रूरत होती है। इसकी वजह से हमारा देश अपनी ज़रूरत को पूरा करने के लिए सोने का इम्पोर्ट भी करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हम घर में कितना सोना रख सकते हैं और अगर आप सोना बेचते हैं तो टैक्स भी देना पड़ता है? आइए आपके इन सभी सवालों के जवाब इस प्रकार से हैं। भारत में Income Tax कानून के मुताबिक एक मैरिड महिला को 500 ग्राम तक सोना रखने की अनुमति है, जबकि अनमैरिड Ladies के लिए सोने की सीमा 250 ग्राम रखी गई है। परिवार के पुरुषों को केवल 100 ग्राम सोना रखने की अनुमति है। CBDT के अनुसार एक निश्चित मात्रा में ही सोना रख सकते हैं और इसके लिए आपके पास जितना भी सोना हो, आपके पास में उसका एविडेंस होना चाहिए कि आपने इसको कैसे खरीदा है। घर में सोना रखने पर कोई टैक्स नहीं देना होता है, लेकिन अगर सोना बेचा जाए तो उस पर टैक्स देना पड़ता है। अगर आप तीन साल तक सोना रखने के बाद में उसे बेचते हैं तो उससे होने वाले मुनाफे पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स यानी एलटीसीजी टैक्स लगेगा और इसकी दर 20% है। अगर आपने घोषित आय या कर मुक्त आय जैसे एग्रीकल्चर है तो उससे सोना खरीदा है तो या कानूनी तौर पर आपको सोना विरासत में मिला है तो इस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा और ना ही उसे देना पड़ता है। अगर छापेमारी की जाती है तो अधिकारी निर्धारित सीमा के भीतर मिले सोने के आभूषणों को भी जब्त नहीं कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you.